पर ये बताइए कि अब अब कल को उन्हें अगर पुलिस स्टेशन में नौकरी लगती है, ये केंद्रीय मंत्री रविशंकर प्रसाद जी ये दलील दे रहे थे कि वो अगर पुलिस स्टेशन में जाती हैं वो और और ये अलग अलग रोल्स प्ले करती हैं, वहाँ पर बुर्का पहनना क्या मुमकिन होगा? अगर वो फाइटर पायलट्स बनती हैं वहाँ पर पहनना मुमकिन होगा क्या?
मैडम, आप एक, जहाँ तक आप आर्मी का जजमेंट है, आर्मी के जजमेंट में वो रविशंकर प्रसाद को बोलना चाहिए था। वही तो वही तो बेड़ा गर्क कर रहे हैं ऐसे रविशंकर प्रसाद मंत्री जो थे वो बेड़ा गर्क कर रहे हैं मोदी सरकार का। मुबारकबाद देता हूँ। अगर पुलिस फोर्स में किसी को मुस्लिम महिला को या मुस्लिम आ, मेल को जाना है, वो फोर्स ज्वाइन करने से पहले से ये बता सकते हैं कि मुझे दाढ़ी है, मैं हिजाब पहन रही हूं, तो अलाउ करते हैं, सुपर जजमेंट है कोर्ट का।
हम्म। फाइटर पायलट, प्रैक्टिकलिटी ऑफ क्लोथ्स,
और अगर आर्मी का रूल है कि सु, सु, सुनिए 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 मैडम, अगर आर्मी का कोई रूल है पहले से आपको बताया जा रहा है, आपका यह तो रूल को फॉलो करना पड़ेगा।
हम्म।
यहाँ पर हम ये कह रहे हैं स्कूल है खुदा के लिए, जो आप हिजाब पहनकर इन बच्चों को अलाउ कर रहे थे। और जहाँ तक आप कह रहे हैं ना कि क्या क्या ये दूसरे कंट्रीज में हिजाब पहनकर फाइटर पायलट नहीं चला रही हैं, मैं आपको दिखाऊँगा कई ऐसे मुस्लिम महिलाएँ जो पायलट चलाती हैं, पायलट हैं, उनको कौन रोक रहा है? आप क्यों रोकना चाह रहे हैं उनको? और आप होते कौन है? ये सरकार होती कौन है कि ये तय करे कि मेरे लिए अच्छा क्या है? मेरे लिए अच्छा वो है जो मैं तय करूँगा। आपका काम है संविधान के तहत चलाइए। सुप्रीम कोर्ट ने पुट्टुस्वामी में कह दिया कि क्या पहना जाएगा, क्या खाया जाएगा, वो वो किसी का इख्तियार नहीं है, किसी का इख्तियार नहीं है।
अरे अब कोर्ट का फैसला है,
आप कौन होते बोलने वाले? आप रविशंकर प्रसाद तय करेंगे कि आ, मेरी, अगर मैं हिजाब पे मेरी बेटी पहनेगी तो काबिल नहीं है क्या?
लेकिन कोर्ट तो करेगा ना।
वो नहीं देखते कोर्ट्स ऑफ लॉ में हिजाब पहनकर हाँ?
कोर्ट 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 तो करेगा ना सर, ओवैसी साहब, कोर्ट तो करेगा ना, अदालतें तो करेंगी ना,
को इसी इस मैडम, इसीलिए तो हम इस हाई कोर्ट के, अरे मैडम देखिए, अब आप अब आप इस तरह की अगर बात करेंगे ना तो हमको इजाजत दीजिए बोलने की कि अंजना ओम कश्यप कहेंगी कि अंजना ओम कश्यप का जवाब इस तरह दिया जाएगा कि आपका रिवाज संस्कृति और हमारा रिवाज धार्मिक, मेजॉरिटी करेगी तो कल्चरल, हम करेंगे तो रिलीजियस।
या ना खाता ना बही, जो ओवैसी जी कहे वही सही।
मैडम ये सवाल ये है कि अगर संविधान में इक्वालिटी है, संविधान में फ्रीडम ऑफ रिलीजन है, फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन है, फ्रीडम ऑफ कॉन्शियंस है, संविधान आप प्रैक्टिकली देख लीजिए कि कल जब लड़कियाँ अगर जाना चाहेंगी तो बोलेंगे हिजाब पहनकर नहीं आ सकती, मगर सिंदूर लगाकर आ सकती है, मंगलसूत्र पहनकर आ सकती हैं, कड़ा पहनकर आ सकते हैं। क्या ये डिस्क्रिमिनेशन नहीं है? और आखिरी बात मैडम, भारत सरकार ने यह डेटा दिया है कि कर्नाटका और तेलंगाना ऐसे स्टेट्स हैं जहाँ पर मुस्लिम बच्चियाँ हिंदू बेटियों के बराबर स्कूल्स को जा रही हैं।
समझिए तो सही इस बात को कि वो पढ़ना चाह रही हैं, वो यूनिफॉर्म के खिलाफ नहीं है। क्यों यूनिफॉर्म को मसला बनाया जा रहा है और क्यों स्कूल को तुलना दी जा रही है आर्मी से, जेल से और गुरुकुल से? ये कौन सा क्वालिफाइड स्पेसेस है बताइए हमको आप। हाई कोर्ट ने तो एक नया जूरिस्प्रूडेंस क्रिएट कर दिया क्वालिफाइड स्पेसेस के नाम पर।
हम्म। सर, कुछ बच्चे ऐसी हैं जो एग्जाम नहीं दे रही हैं, घर वापस जा रही हैं, वो कह रही हैं कि हम हिजाब पहनेंगे चाहे हम पढ़ाई छोड़ दें। आप उनसे कहिएगा कि नहीं, किताब को किसी भी हाल में मत छोड़ना।
किसने क्रिएट किया ये माहौल? बीजेपी ने क्रिएट किया ना। उत्तर प्रदेश के चुनाव में Aaj Tak पे दिखाया गया कि जेपी नड्डा को मुस्लिम महिलाएँ हिजाब निकाब पहनकर आरती उतार रही हैं, मुंह में लड्डू फूट रहे थे जेपी नड्डा के, हैं? और फिर मोदी जी की रैली में हिजाब निकाब पहनकर महिला बैठे, मोदी जी बोल रहे हैं देखिए मैंने मुस्लिम महिलाओं को यह किया।
सर, कोर्ट ने
आपके वोट की जरूरत है तो मुस्लिम महिला जिंदाबाद, मुस्लिम महिला को शिक्षा की जरूरत है तो मुर्दाबाद।
ओवैसी जी,
ये कौन सी, ये कौन सी डिप्लिसिटी है, ये कौन सी हिपोक्रेसी है बीजेपी की?
ओवैसी जी, कोर्ट ने कहा है ना।